हेलो, नमस्कार, किसान साथियो, मेरा नाम दलबीर है, और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है, मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है, और आज मैं आपके लिए एक खेती से जुड़ी नई वीडियो लेकर आया हूँ, इस वीड इस चर्द है को खोल करक हो इस प्रबंद्न के बहुत जोरी है। और इसमें कीट प्रबंदन और रोक प्रबंदन भी बहुत जूरूरी है इसके बाद हम इसके कटाई वा कटाई करते हैं अब हम बात करते हैं कि इसके बिज़ाई का समय कोन कोन से सालदा ने रखे जिसके कि 20 गौन कोन 100% तक हो जिससे कि हमें कम खचब कम समय में ज्यादा से अगर आप चैनल पर नई हो तो इस वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब जूरू करें ताकि इन्ने किसानों को जानकारी प्राप्त हो अगर आप और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अर्थ सुसक इलागों में होती है यह गरम ओसम की फसल है जिसे बाज़रे के साथ मिला कर बोया जा सकता है इसे अरी सबजी के रूम में भी इस्तेमाल किया जाता है कुछ जगों पर इसे अरे चारे के रूम में भी प्रियो करते है इसका अच्छा दाम भी मिलता है इससे किसा सलाना लाखोर उपए की कमाई कर सकती है इसकी खेती मुख्यतों पर राजस्तान हरियाना उत्तर पद्देश एंपिवा महाराष्टर के कुछ इस्सों में की जाती है महाराष्टर में लगवग 9-7-6 में इसकी खेती की जा रही है कर्शी विवा के अधिकारियों ने बताया कि पस्वों को गवार खिलाने से उनमें ताकत आती है तो धारू पस्वों की दूद देने की समता में हेलो नमस्कार मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागता है मेरे इस यूट्यूब चैनल का नाम इंडियन टेकनिकल-फार्मिंग है आज मैं को गवार की 2 ora 2,0 कि कुछ विछेस्ताउं के बारे में बताऊंगा गवार 2,0 इस ब्रैटि के पैदावार सबसे अच्छी हो होता है इसकी वाई हर्याना वाराजस्तान में सबसे ज्यादा की जा सकती है एक अंकट के लिए 5 किलो भी प्रियापत रहता है इसकी बिजाई आप अलकी ब्लूई दोमट अलकी वा भारी मिट्टी में की जा सकती है पांस किलो पैकट के किमत लगबग 500 रुपए के आज पास ह इस वाराजस्तान में फुटाओ भी अच्छा होता है इसकी लिए इसकी पाइदावार सबसे ज्यादा वाराजस्ति है ज्यादा बौई 563 वर 220 वाराजस्ती की जाती है इस वाराजस्ते में किसी भी प्रकारगी कोई वीमारी नहीं आती है अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, वाइन टेक्निकल फार्मिंग को सब्सक्राइब करें, धन्यावाद. नमबर सोड़ा केट वरोगा परबंदन, नमबर सोड़ा इंसेक्टिस साइड वर टोनिक का सप्रे, नमबर सता कटाई, फिर कडाई, फिर पंडारन. ये मुक्के सावधानिया है जो हमें गवार की फचल में रखनी चाहिए. गवार की खेती के लिए उप्यूकत समय, गवार की खेती खरीब और गर्मी के मौसमें की जाती है. कालिन फचल की बुआई के लिए मई मैंने का परत्म खोड़ा उप्यूकत समय है. ये आप नेरी पानी से भी कर सकते हैं. देरी से बुआई करने पर पैदावार पर प्रतिकल प्रभाव पड़ता है. वर्षा अरितुक की फचल की बुआई के लिए जोन वाज जुलाई उप्यूकत समय है. वर्षा अरित छेतरों में जुलाई मा में वर्षा आगमन के समय ही गुआर की पुआई कर देनी चाहिए. बजार में बाजरा की बहुत सी वराइटियां अपलुफद होती है. मई मईने में हम अगेत्ती वराइटी, व जुन जुलाई में हम पचेति वराइटी, या फिर हम समय के अनुशार ही वराइटी का चुनाऊ करते हैं. खेत का चुनाव इसके बाद हम बाजरा की विजाई के लिए हम खेत का चुनाव करते हैं अगर पहले उस खेत में सर्षों की विजाई की थी तो सर्षों के फनों को रोटो वर्टर की सायता से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे ताकि सर्शों के फानों खेत में अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाए फिर आप हैरो की साथा से दो तीन बार अच्छी तरह से जुताई कर दे फिर आप लेजलेवर की साथा से खेत को संतल कर दे अगर खेत पिरानी है तो आप रोटावेटर की सायता से दो तीन बड़ जुताई कर दे फिर आप हैरो की सायता से उसकी एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे या फिर आप कल्टिवेटर की सायता से एक गहरी जुताई कर दे अगर खेत नहरी है तो उस खेत को लेजर लेवलवर की शायता से संतल कर दे ताकि खेत की सिचाई अच्छी तरक्षी हो जाई मिट्टी की जांच सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवा ले जिससे हमें यह पता सब जाता है कि कि यह मिट्टी में कौन-कौन से पौशक तत्तों की कमी है, वो खेत की मिट्टी किन-किन फसलों के लिए उप्यूकत है, और इस मिट्टी में कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है, जैसे केहू, चन्ना, अरहर, सरसू, राया, बर्सीन, कन्ना, अलू, मक्का, बाजरा, कपा मिट्टी की जांच से हमें यह पता चल जाता कि इस मिट्टी का पी-एच मान कितना है, और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है, पाने की जांच, अगर आप फसल की विजाई के लिए नहरी पानी का इस्तेमाल करते हैं, तो यह ऐस्भी प्रकार की फसलों के लिए जो सकता है, और पाने का। जुर्त पड़े तो हमें नही पानी का ही इस्तेमाल करना चाहिए खेत की तेयारी वह गूबर की खात अगर आप खेत में गूबर की खात का इस्तेमाल करते हैं तो आठ से 10 टॉली एक अंकट के लिए प्रयापत रहती है K προstad कori को पबार की काथ जमीन में अच्छी तरह भी ख़ये कर जमिन को समतल कर देना सही जए गवार की ख़टी के लिए उन्चित जल्ड निकास सबाली दोंअए बलू ही दोंवट मिटी सर्वत्म रहती है यह फसल सिंचित वा ऐसंचित दो चेतरों में सफलता परूप उगाई जा सकती है अलके सारी है वा लबनी बुमी जिसका प्याच मान साड़े साथ से साड़े आठ तक हो वहीं पर गवार के खेतिया सानी से की जा सकती है गवार के लिए एक जुताई मिल्टी पर्लटने वाले हल या डिसक हैरों से क्रोश जुताई कर पाटा लगा देना चाहिए इसके उपरांत एक कर्टिविटर से जुताई प्रियापत रहता है जिसमें मर्दा नमी संक्सित रहे जुलाई जुन के दिवतियों पकवाडे में ही करने चीए इस प्रकार त्यार खेत में खर्पतवार कम पनपते हैं गवार पसल के लिए जलवाईू गवार एक सुका सहन करने वाली गरम जलवाईू के पसल है यह उन्च शेतरों में असानी से उगया जा सकती है जहां पर ओसित वार्षिक वर्षा 30 से 40 संटीमेटर तक होती हो विजों के अंकूर्ण वाई जड़ों के विकास के लिए 25 से 300 संटीमेटर के निचे तामान उप्यूकत होता है गवार एक परकास से विदन से फसल है अता इस फसल में फूल वय फलियों का निवान के वर्षिक के मौसम में ही होता है अता दिक बारिस वर्षांत वाट ठंड़ को यह सैन नहीं कर पाती है जिन छेतरों में अता दिक गरमी पड़ती है पंतु सिचाई की सुविद्धा उपलब्ध है वहाँ पर गवार की खेती से बरपूर पैदावार दी जा सकती है सुशक और अज सुशक दोनों दसाओं में इसकी खेती असानी से की जा सकती है गवार एक उसन कटे बंद्या फचल है जो 18 से 30 डिग्री सलस्टिस के औस तामाल मरपकती है ख्रेब की गरम और आदर जलवाईयों के काण पेड़ों की वर्दी बहुत अच्छी होती है सर्दी के मौसमें इन फचलों की के तिलाब दैग नहीं होती है यह फचल सभी परकार के मिट्टी में उगाई जा सकती है अच्छी जल्म निकास वाली मद्यम से भारी मिट्टी में फचल अच्छी तरह से बढ़ती है यदि मिट्टी की सतर्व पत्ति यह फचल चकर फचल चकर को क्रोप रोटेशन के नाम से भी जाना जाता है किसे निश्चित भूमी में निश्चित समय बारी फसलों को लगातार अदल बदल कर वोना ही फसल चकर कराता है फसल चक्र का मुद्ध क्या उद्धिया किसी भी तरह के पोद्धे के लिए भूमे में मुझूद पोशक्दतों के उसलुपियों किसे भूमे की बहुतिक और जविक सित्ति में संतुलब बनाया रखना होता है लगातार फसल चकर अपनाने से किसान भाई को फसल में आने वाली की तरह की परिशानियों से छुटकारा मिलता है फसल चकर का इस्तेमाल कर किसान भाई अपनी भूमी में से लगातार अच्छी फसल ले सकते है और इसके पनाने से खित की औरुक सकता भी बनी रहती है जबकि एकी फसल को लगातार उगानी से किसान बाइयों को फसल की कम उपज मिलती है एकी फसल को खित में लगातार लगाने से मिट्टी में 20 जनित और मर्दा जनित रोग भी बढ़ जाती है जिसके कारण बुमी में वशेले गुन आ जाते है, बुमी के अंदर वशेले गुन उत्पन हो जाने पर, बुमी पहीं पाई जाने वारी चोटी प्योगी मित्तर कीट नष्ट हो जाते है, और बुमी देरे देरे बंजरूप जान करने लगती है फसल चक्कर के फाइदे फसल चक्कर के अपनाने से बुम्मी की उर्ख सकती बनी रहती है फसल चक्कर के अपनाने से बुम्मी में अमलिय और सारी गुंड पोशकततो और जविक पदार्थों की मातरा संतूलित रहती है फसल चक्कर के अपनाने से फसल में कई तरह के कीट और बीज जनित रोग नहीं लगती है इसके अपनाने से फसलों में पैदावार दिक मातरा में प्राप्त होती है जिसके गुणबता भी अच्छी पाई जाती है बूमी में फसल चक्र अपनाने से रसाइनिक उरोक कम आतरा में इस्तेमाल किया जाते है जिससे मिट्टी दुस्षित होने से बचती है फसल चक्र अपनाने से फसलों में रोक भी कापी कम ही देखने को मिलती है जिसकी वज़े से किसान बायो दोरा रसनेक दोयों पर क्या जाने वाणा खर्ची भी कम हो जाता है फशल चक्क्र के दुरान भली वाली फ़सलों की बौने फर खेत में नाइट्रोजन गी पूर्ती बनी रहती है फसल चक्र अपनाने से खेत में करपतवार में कमी देखने को मिलती है क्योंकि फसल चक्र करके दोरान अधिक गुड़ाय वाले फसलों को बोने पर खेत में करपतवार नश्ट हो जाते हैं अधिक पुसंद तक तो गरण करने वाली फसलों की खेती के बाद खेत को एक वार खाली छोड़ देना चीए किसी भी विशेश रोग के लगने पर उस फसल को लगातार खेत में नहीं उगाना चीए जिन फसलों की जड़े अधिक गराय में जाते हैं उन फसलों के बाद जिन फसलों की जड़े कम गराय में जाते हैं उन्हें उगाना चीए और आज फसलों के उगाने के बाद दो से तिन साल में एक बार धनलनी फसल को जुरूर उगाना चीए देख गुडाई वाली फसलों के बाद कम गुडाई की जूर्ट वाली फसलों को उगाना चीए देख सिचाई वाली दान जैसी फसलों के बाद कम सिचाई वाली जूर्ट की फसलों को उगाना चीए अधिक उड़ लेने वाली फसलों के बाद जिन फसलों के उरुक की का पिकम आव सकता हती है उन्हें उगाना चीए इस फरकार हमें फसल कर अपनाना चीए बीज का चुनाओ हमें एक ऐसी वराइटी का चुनाओ करना होता है जो वराइटी अच्छा उत्पादन देती हो जिसका उत्पादन ज्यादा से ज्यादा होता हो और जिसकी मार्केट में बहुत ज्यादा मांगो और उसका बाव भी अच्छा हो क्योंकि एक बड़ी एक क्वा दानों के लिए उनत किसमे अजजी 365, अजजी 563, 220, हरी फिलियो तो उनत किसमे आइसी 38, M83, पुशा मोसमी, अर्य चारे के लिए उनत किसमे, ये मुख्यत अर्य चारे के लिए उप्योग की जाती है, बुंदेल गुवार 3 गुवार करनती गुवार 2 गुवार 80 गुवार 1 अगर आप पैदावार के लिए उपयोग करते हो तो दाने वाले उनत किसमों का ही चुनाप करना चाहिए अगर आप एरेजचारे के लिए उपयोग करते हो तो एरेजचारे वाले उनत किसमों का की मातरा वह बीज उप्चार यदि आप गवार की फसल दानों और अरिउपलियों के लिए करना चाहते हैं तो एक अंकड के लिए दाने की फसल के लिए पांच से छे किलो बीज प्रियापत रहता है और अरिखाद फसल में पंदरा से सोड़ा किलो परतियंकड बीज की जूर् इन विजो को खेत में लगाने से पहले उने कैप्टान या बावस्ट्रिंग की उच्छित मातरा में उप्चारित कर लिए ताकि विजोकार में पंपुद्ध या फंगस जैसे रोग ना लगे पुद्धोय में जड़ों के अधिक मातरा में गांट फाइदा करने के लिए ज सबसे पहले हम फंगिसाइड से विज को उपचारित करते हैं फिर इनसेक्टिसाइड से विज को उपचारित करते हैं फिर आज जो भी हम कल्चर से हम उपचारित करते हैं फंगिसाइड को उपचार करने का मुख्या उदेशिया है फंगस की बिमारियों की रोख्थाम के ल पर लानी फसल होने के इन नाइट्रोजन की कुछा पर्ति वात्तावरन की नाइट्रोजन को जोड़ों में उपसित वांट और एक्तरत के लेजाती है लेकिन फसल की पावरेम्बी कवस्ता में पौशक तर्तों की फुर्ति के लिए 20 कृलो नाइट्रोजन बाद चाड़िस कि मातरा को एक लेटर पानी वबा डाइसोग्राम गुड के गोल में पंदरा किलोग्राम भी उसको पचारित कर चाहा में सुखा कर बोना लाब दया करता है खेत की त्यारी के समय पांच टन गुबर या कंपोस्ट कार्ड या दो तिन वर्ष में एक बार अवस्य प्रयोग से पह कूडों में पुदों की जुडों के पास वर्षा जल से भी अधिक संग्रित होता है जिससे पैदवार अधिक मलती है और फसल की देखवाल करने में भी असानी रहती है गुवार के बुआई पंक्ति से पंक्ति की दूरी 45-50 सेंटीमेटर था पुद्द से पुद्द की जाठवनेटर 7000 से पूंड सेंटीमेटर पर करने है वह एकमा भूमी में प्रियापत मातरा में मर्य हूने चीह जिससे बीज का जमाव शी अधिक प्रियापत मातरा में होशके अगर आप ने न peux में भी जाय किया है तो आप इसकी मेड मशन स्पाधारिया थैस परिया प् पिर आप इसमें खर्पतवार नियंतर के लिए पेंडा में लिथियां 30% EC का 50-500 mm को डाइसो लेटर पानी में मिलाकर इसका चुटकाव कर दे जिसे की केद में खर्पतवार नहीं होगे खर्पतवार नियंतर गवार के फसलों को खर्पतवारों से पूर्ण तया मुकद रखना चीए समाइने फसल बवाई के 15-20 दिन बाद की तरह के खर्पतवार निकल जाते है जिसमें जंगली जूट जंगली चरी वद्दूब गास परूँक है गवार के फसल में समाशमा पर निराई गुडाई करके खर्पतवारों को निकलता है रहना चीए इससे पूद्द की जोडों का विकास भी अच्छा हता है और जोडों में वयू सुंचार भी बढ़ता है दाने वाली फसल में बैसालीन एक के लोग प्रती एक्टेर की दरसे खेत में बुआई से पूरों मर्दा की उपरी आठ से दस सेंटिमेंट से सत्ता है बार चुटकाओ कर खत्तर पार उपर नियंतर पाया जा सकता है खरपतवारों के नियंतर ने एक्टू फसलों की बुआई के दो दिन पस्चाथ पैंडा में लिध्यान 30% इसी का भी चुटकाओ कर सकते हैं बिज्जाई के 30 दिन बाद खेत में खरपतवार उग जाते हैं जिस खरपतवार उगने के बाद हमें उसकी निराई या गुडाई आच से ही कर देनी चाहिए निराय गुडाय करने के बाद एगर खेत की सिचाई करनी हैं तो ठीश दिन बाद हम खेत की सिचाई कर सकते हैं जल प्रबंदन अगर खेत में पानी का बढ़ाव जधा होसकता है तो म decorative करना चाहिए क preference करना गुआर की फशल में जधा पानी की जूट नहीं होती है गुवार की फसल में कीट वरोग प्रवंदन दिमक फसल के पोदों की जोड़ो को खाकर ये नुक्सान पुचाती है बॉआई से पहले अंतिम जुताई के समय खेत में किलून पोस एक पॉइंट पांच पत्ति सतिया कलोरिफाइस पाउडर बीश से 25 किलो परती एकटार की दर से भूमी में मिलानी चाहिए बॉने के समय बीश को कलोरिफाइर इस केट ना सकी दो मिली लेटर मातरा से पत्ति किलोग्राम बीश की दर से पचार कर बॉना चाहिए नंबर दो कातरा इस कीट की लट पारंबे का वस्ता में फसल के पोदों को खाकर नुक्सान पुचाती है इसके नियंतरन के लिए खेत के आस पास पाई रहनी चाहिए तथा खेत में प्रकॉप होने पर मिथाईल पैराथियोन या क्यूनोल फास एक पाइंट पास पत्ति से चूण की 20-25 किलोग्राम आतरा पत्तियक दर की दर से बुरुकनी चाहिए इसके नियंतरन के लिए ट्रकॉप होने में गोल बनाकर पत्तियक एक्टर की दर से चूण करना चाहिए वेक्ट्रियर बलाइट यागवार की बहुता निकर बिमारी है इस बिमारी के उपर गोल अकार के दब्बे बनते है इस बिमारी के नियंतरन है तो रोग रोधी किस्मों का उगाना चाहिए बिज को 2 ग्राम से ट्रेप्टो सैक्लिन से परती किलो बिज की दर से उपचारित करकर बोना चाहिए चाचिया इस रोग के कांड़ पोद्य के उपर स्पेद रंगे पाउडर का आवरन बन जाता है इस रोग के नियंतरन है तो 25 किलो ग्राम भुवाई के 30 से 40 दिनों बाद खेत में फुटाओ बढ़वार और फुलों की संक्या में जबर्दस्त वद्दी करने के लिए हमें पलानोफिक्स और कल्टार जैसे टोनिक का इस्तेमाल करना चाहिए इसका उभियो करने से फूलों की संक्या में जबर्दस्त वद्धी होती है, फलियों की संक्या ज़्यादा से ज़्यादा बनती है, फूल जड़ते नहीं है, 15-20 दिनों के अंतराल में हमें 2-3 सप्रेक करने चाहिए, चिपपवाय रहतेला की रोक थाम के लिए हम मोनो क्रोटो इंडिकलोराइड या टाटा का असा टाप जैसे दुआए यहों का फिटकाव करना चाहिए, अन्य के टवाय रोक की रोक थाम के लिए आप अपने नस्दिक की डोक्टर से भी संपरक कर सकते हैं, इसके बार जैसे ही पैदावार या फसल की कटाई सुरू हो, इसके बाद हम इस पैसल की कटाई कर लेने चाहिए, इसके बाद हम इसकी दूब में शुपा लेना चाहिए, इसके बाद हमें इसकी कटाई कर लेने चाहिए, कटाई करने के बाद हमें इस पैसल का बंडान कर देना चाहिए, अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो क ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और इंडियन टेक्निकल फर्मिंग को सब्सक्राइब करें धन्यावाद ज्यादा हो।